Hello everyone, Gautam online study में आप सभी का स्वागत है। तो आज आपके इस वीडियो में हम करेंगे mppsc mains का सेकंड वीडियो आपके लिए ला रहे हैं। ऐसे तो हमका ये हमारा थर्ड वीडियो है, तो इसके पहले कि अगर आपने वीडियो नहीं देखे तो जरूर देखिएगा। एक वीडियो में आपके फाइव टू सिक्स क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट कराए जा रहे हैं और ये आपके three and five marker question में आ सकते हैं और आप इनको कैसे answer writing करेंगे हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। सबसे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर आप वीडियो को ओपन करते हैं तो लास्ट तक जरूर देखें सभी क्वेश्चंस को। और एक आपसे सजेशन चाहिए था, क्या आपको ये हैंड राइटिंग के द्वारा जो हम करा रहे हैं यहाँ पे आपको सब कुछ समझ में आ रहा है? जो हमारी जो लिखावट है, जो राइटिंग है, यहाँ पे आपको समझ में आ रही है? कुछ भी अगर ऐसा कुछ इशू आता है तो कमेंट में जरूर बताइएगा, जिससे कि हम आपको यहाँ पे फिर पीपीटी के माध्यम से आपको ये क्वेश्चंस का आंसर करके लाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, चलिए आज हम क्वेश्चन कौन कौन से करने वाले हैं। राज्यपाल के विशेषाधिकार शक्तियां, महाधिवक्ता के बारे में, प्रोटेम स्पीकर के बारे में, सत्रावसान क्या है, विधानसभा में विपक्ष के नेता के बारे में, तो ये सभी Indian constitution से हम क्वेश्चन आज करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम प्रोटेम स्पीकर, प्रोटेम स्पीकर के बारे में अगर आपके बात करें, क्वेश्चन अगर बन जाए तो कैसे आप इनको राइटिंग करेंगे, सब कुछ आज आपको यहाँ पे देखना है। देखिए प्रोटेम स्पीकर, सबसे फर्स्ट पॉइंट क्या लिखेंगे, नई लोकसभा के गठन के समय जो राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त अस्थायी अध्यक्ष होता है, ये होता है आपका प्रोटेम स्पीकर। जो नई लोकसभा के गठन के समय किसके द्वारा नियुक्त होता है, राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त होता है। अब इसमें आप इस तरह से पॉइंट्स बना के अगर आप लिखेंगे विद आपके फ्लो डायग्राम के माध्यम से, तो आपको ज़्यादा मेंस में मार्क्स मिलने के चांसेस रहते हैं। तो यहाँ पे देखिए सेकंड पॉइंट क्या है, सदन के वरिष्ठतम सदस्य की नियुक्ति और कार्य क्या है इसके, सदस्यों को शपथ दिलाना, दिलाना और स्पीकर का चुनाव इसका कार्य है। ठीक है, स्थायी अध्यक्ष के समान शक्ति का उपभोग और प्रोटेम स्पीकर 2019 की अगर हम बात करें, लोकसभा डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, मध्य प्रदेश विधानसभा के जो आपके दीपक सक्सेना, तो यहाँ पे प्रोटेम स्पीकर की बात की। तो ये आपका इस तरह से आप विद फ्लो डायग्राम के माध्यम से answer writing कर सकते हैं। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, महाधिवक्ता के बारे में। सबसे मेन पॉइंट महाधिवक्ता के बारे में जब आप लिखें three and five mark question में, तो संविधान में किस अनुच्छेद में वर्णित है ये जरूर लिखिए। तो ये आपके 165 में वर्णित है। 165 आर्टिकल में महाधिवक्ता के बारे में वर्णन है और राज्यपाल द्वारा इसकी नियुक्ति होती है। अभी ध्यान दीजिएगा, राज्यपाल द्वारा इसकी नियुक्ति होती है। राज्य का सर्वोच्च कानून अधिकारी होता है आपका महाधिवक्ता। कार्य क्या होता है, राज्य सरकार को विधि संबंधी विषयों में सलाह देना इसका कार्य होता है। और वर्तमान में जो महाधिवक्ता है आपके पुष्पेंद्र कौरव हैं प्रेजेंट टाइम पे, इसके पूर्व जो थे शशांक शेखर थे, तो प्रेजेंट टाइम पे आपके पुष्पेंद्र कौरव हैं वर्तमान महाधिवक्ता मध्य प्रदेश की। तो इस तरह से आप महाधिवक्ता के बारे में कर सकते हैं। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, सत्रावसान क्या है, तो सदन के सत्र की समाप्ति ही आपके सत्रावसान कहलाती है, जो कि राष्ट्रपति द्वारा सत्रावसान के आदेश दिए जाते हैं। इसमें विधेयक पर प्रभाव नहीं और अगले सत्र में नया नोटिस देना पड़ता है। तो ये सत्रावसान के बारे में आप इस तरह से पॉइंट टू पॉइंट लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यपाल की विशेषाधिकार शक्तियां।
इस तरह से अगर आप फ्लो डायग्राम बना देंगे और पॉइंट टू पॉइंट लिखेंगे तो आपको लिखना कम पड़ेगा और मार्क्स भी अच्छे मिलेंगे। तो यहाँ पे देखिए विशेषाधिकार शक्तियाँ, पद की शक्ति तथा कर्तव्य पालन के लिए न्यायालय के प्रति उत्तरदायी नहीं, पदावधि के दौरान कोई आपराधिक कार्यवाही प्रारंभ नहीं है होती इनके आपके विशेषाधिकार की जो शक्तियां हैं इनके अंतर्गत, और पद पर आसीन हो तो गिरफ्तारी का आदेश नहीं होता, और सिविल कार्यवाही करने से दो माह पूर्व यहाँ पे सूचना देनी पड़ती है आपके। तो ये है आपके विशेषाधिकार शक्तियां राज्यपाल की। फिर देखिए नेक्स्ट, विधानसभा में विपक्ष का नेता। तो विधानसभा में सबसे बड़े विपक्षी दल का नेता होता है आपका विधानसभा में विपक्ष का जो नेता होता है। कार्य क्या होता है? राज्य सरकार की नीतियों के गुण दोष एवं आलोचनाओं का वर्णन, ये आपके विपक्ष के नेता का कार्य होता है। और प्रेजेंट टाइम पे अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश में वर्तमान में विपक्ष के नेता का अभी यहाँ पे जो पेंडिंग में है, क्योंकि अभी आपने देखा कि कमलनाथ जो मुख्यमंत्री थे उनके बाद आपके जो गवर्नमेंट में आपके जो बदलाव हुआ और एक तरह से आपके मुख्यमंत्री जो शिवराज सिंह चौहान आए, तो इसके बाद अभी नाम का जो चयन नहीं हो पाया है कि वर्तमान में कौन है विपक्ष के नेता, अभी इसमें डाउट चल रहा है, क्योंकि आप सभी देख रहे हैं कि ये जो कोरोना वायरस की वजह से सब कुछ एक तरह से ऑफ चल रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे हम बात करें तो ये थे आज के हमारे question, three marker and five marker question में इस तरह से आप कर सकते हैं। इसके पहले के सभी वीडियो जरूर वॉच कर लीजिएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आता है लाइक कीजिएगा। जो हमने आपको सजेशन आपसे मांगा है कि आपको इस तरह से नोट्स के माध्यम से कराएं या आपके पीपीटी के माध्यम से कराएं, तो आप सभी अगर लास्ट तक देखते हैं तो जरूर कमेंट में बताएं। एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.